Good morning, my dear students. Today our topic is Principal Resources of the World. Lesson number first, Resources, Geography. Agriculture resources include cereals and other food crops and cash crops. जो एग्रीकल्चर जो रिसोर्सेज हैं, जितने भी कृषि संसाधन, उनमें अनाज और अन्य खाद्य फ़सलें और नकदी फ़सलें शामिल होती हैं। They are produced by farming for consumption. वो जो है कंजम्पशन के, वो खपत, बिक्री या कृषि उद्योग के लिए खेती द्वारा उत्पादित किए जाते हैं। सेल और फॉर एग्रो इंडस्ट्रीज़, मतलब वो प्रोड्यूस की जाती हैं फ़ार्मिंग फॉर कंजम्पशन के लिए, कंजम्पशन के लिए, सेल करने के लिए और एग्रो इंडस्ट्रीज़ के लिए वो जो है उनका प्रोडक्शन किया जाता है। Pastoral resources include animal products like meal, meat, fur, hide, skin, wool, etc. They are obtained by livestock rearing, sheep rearing और डेयरी डायरी फार्मिंग। पेस्टोरल रिसोर्सेज जितने भी होते हैं देहाती संसाधन, उनमें पशु उत्पाद जैसे जैसे कि दूध, मांस, फर, त्वचा, ऊन आदि शामिल हैं। ये जो they are obtained by livestock rearing, sheep rearing और डायरी फार्मिंग, इनको जो है पशुपालन, पशुधन पालन या फिर भेड़ पालन या डायरी फार्मिंग द्वारा प्राप्त किया जाता है। मिनरल एंड एनर्जी रिसोर्सेज देखिए, mineral resources are extracted from deep beneath for surface of the earth by mining. Mineral resources जो होते हैं वो डीप जो है वो खनन, खनिज, खनन द्वारा यानी भूमि की खुदाई करके, डीप, डीपली खुदाई करके अर्थ के सरफेस को खोद कर माइनिंग खनन द्वारा जो है इनको निकाला जाता है। They are they are processed, refined and transformed into finished products. इस प्रक्रिया के दौरान उन्हें परिष्कृत और तैयार उत्पादों में बदल दिया जाता है। फॉर एग्जांपल आयरन और मैग्नीज, मीका एटसेट्रा। सम तो जैसे कि लोह अयस्क, मैग्नीज हो गया, अभ्रक हो गए आदि। Some minerals like coal, petroleum और other abiotic resources like solar energy, wind, water can generate power. जैसे कि जो ये अदर जो रिसोर्सेज हो गए, जैसे कि कोल, पेट्रोलियम या फिर जितने भी अबायोटिक रिसोर्सेज हो गए, वो सारे के सारे जो हैं जैसे solar energy, wind, water can generate power, ये सारे पावर जनरेट करते हैं। They are termed as energy energy sources, जिन्हें जिन्हें क्या कहा जाता है, एनर्जी सोर्सेज रिसोर्सेज कहा जाता है। Both mineral and energy resources are indispensable for development of any country. जो भी ये मिनरल रिसोर्सेज होते हैं या एनर्जी रिसोर्सेज होते हैं, वो पूरे किसी भी देश की कंट्री, किसी भी कंट्री के डेवलपमेंट के लिए जो है, विकास के लिए अपरिहार्य होते हैं, मतलब ज़रूरी होते हैं। नेक्स्ट देखिएगा conservation of resources. Conservation of resources में Gandhi ji had once remark, Gandhi ji ने एक बार एक टिप्पणी की थी, there is enough for everybody's need but not for anybody's greed. कहते हैं कि there is enough for everybody's need, सभी की ज़रूरतों के लिए पर्याप्त हैं, परंतु नॉट फॉर एनीबडीज ग्रीड, परंतु किसी के लालच के लिए पर्याप्त नहीं है ये संसाधन। This statement reflects the concern, his concern for resource conservation. उनका जो ये स्टेटमेंट थी वो किसके लिए, मतलब किस चीज़ को रिफ्लेक्ट करती थी, रिसोर्सेज कंजर्वेशन को, कि हम संसाधनों का, संसाधनों को बचाएँ, उनका संरक्षण करें, कंजर्वेशन करें। Man in his attempt to live a comfortable life And acquiring wealth started a race for obtaining more and more resources from his environment. मनुष्य एक आरामदायक जीवन जीने के अच्छे प्रया, अपने प्रयासों में धन प्राप्त करने के लिए अपने पर्यावरण से अधिक से अधिक संसाधन प्राप्त करने के लिए जुट गया। He has become reckless in his use of resources. वो जो है रिसोर्सेज का यूज़ करने में लापरवाह हो गया है। रेकलेस इन मीन्स लापरवाह। इन द प्रोसेस, इस प्रोसेस में ही is harming the environment, वो एनवायरनमेंट को नुकसान पहुँचा रहा है। And exhausting the available resources, और जो अवेलेबल रिसोर्सेज हैं उनको समाप्त कर रहा है। Resources are becoming poorer in quantity and quality due to its over use. जो रिसोर्सेज हैं वो उनके ओवर यूज़ के कारण जो है उनकी क्वान्टिटी, उनकी गुणवत्ता और उनकी जो क्वालिटी एंड उनकी जो क्वांटिटी है, मात्रा है, वो जो है कम होती जा रही है। अनकंट्रोल्ड एक्सप्लोइटेशन बाय मैन, जो अनियंत्रित शोषण है व्यक्ति के द्वारा किया जा रहा है रिसोर्सेज का अनियंत्रित शोषण जिसके ऊपर कोई कंट्रोल नहीं है। His greed and selfish activities, उसकी जो लालच भरी और जो ये जितनी भी स्वार्थी क्रियाएँ हैं, have affected the biotic resources, वो बायोटिक रिसोर्सेज को अफेक्ट करती हैं। अलॉन्ग विद इट, इसके साथ साथ the environmental factors like change of habitat और climate triggered by man's indiscriminate exploitation of nature have made many plants and animals extinct. कहता है इसके साथ साथ प्रकृति या पर्यावरण के अंधाधुंध दोहन से पर्यावरण या जलवायु परिवर्तन जैसे पर्यावरणीय कारकों ने कई पौधों और जानवरों को विलुप्त कर दिया है, मतलब खत्म हो गए हैं कई पौधे और जानवर। If we are not careful, अगर हम इसके लिए सचेत नहीं रहे, we may we may wipe out the existing plants and animals and ultimately our selves. तो हम मौजूद इन पौधों और जानवरों को मिटा सकते हैं, मतलब खो सकते हैं, और फिर लास्ट में अपने आप को भी खो देंगे, क्योंकि इनके बिना हमारा जीवन है ही नहीं। नेक्स्ट देखिएगा, Nature is a vast store house of resources. जो नेचर है वो एक वास्ट स्टोर हाउस है, विशाल भंडार है रिसोर्सेज का। But these are neither endless और ultimate nor are these well distributed throughout the world. लेकिन ये जो है ना तो असीमित है और ना ही ये जो है मतलब ना ही तो ये असीमित है और ना ही ये एंडलेस है, मतलब ऐसा नहीं है कि ये ख़त्म ही नहीं होंगे, और ना ही ये पूरे संसार में अच्छे तरीके से डिस्ट्रीब्यूट किए गए हैं। द नीड, मतलब कहीं पे ज़्यादा है कहीं पे कम है। The need of the hour is to conserve the present natural resources to balance our present use in such a manner that we can conserve it for future. अब हमें आवश्यकता है कि हम अपने प्रेजेंट नेचुरल रिसोर्सेज को कंजर्व करें और अपने प्रेजेंट यूज़ को बैलेंस पे लाएँ, मतलब संतुलित करें अपने प्रेजेंट यूज़ को, जो हम यूज़ कर रहे हैं संसाधनों का, ऐसे तरीके से करें उनका यूज़ कि हम उसको फ्यूचर के लिए भी कंजर्व कर सकें। This is termed as substance development. इसी को क्या कहते हैं? सब्सटेंस डेवलपमेंट कहा जाता है, यानी किसी भी पदार्थ का विकास तभी कर सकते हैं हम। Alternative sources specially renewable resources have to be used instead of non renewable resources. कहते हैं कि alternative resources specially renewable resources जो हैं, अल्टरनेटिव रिसोर्सेज यानी कि रिन्यूएबल रिसोर्सेज, तो कहता है कि नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज जितने भी हैं नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज का यूज़ करने की बजाय हमें रिन्यूएबल रिसोर्सेज यानी कि वैकल्पिक जो हमारे संसाधन है, उनका यूज़ करना चाहिए। Use of fossil fuels like coal and petroleum have to be controlled जितने भी जीवाश्म ईंधन हैं, जैसे कोयला या पेट्रोलियम, उनके ऊपर कंट्रोल जो किया जा रहा है, उनके ऊपर कंट्रोल करना सॉरी उनका जो यूज़ किया जा रहा है, उसके ऊपर कंट्रोल करना चाहिए। Their continuous use in large quantities will not only end them up in near future इनकी जो कंटिन्यूस यूज़ है लार्ज जब हम बड़ी मात्रा में इनका लगातार जब हम यूज़ कर रहे हैं तो इससे ना कि, ना ही वो खुद समाप्त हो जाएँगे नियर फ्यूचर में मतलब वो खुद तो समाप्त होंगे ही होंगे नियर फ्यूचर में but also cause pollution to the environment और एनवायरनमेंट के पर्यावरण में जो है, पर्यावरण प्रदूषण का भी कारण बनेंगे। So we have to be conscious and careful while utilizing the resources तो हमें जब भी हम रिसोर्सेज का यूटिलाइज करते हैं तो हमें पूरा सचेत और सावधान रहना चाहिए। नेक्स्ट देखिएगा सस्टेबल सस्टेनेबल डेवलपमेंट यानी कि सतत विकास, लगातार विकास। Balancing the need to use resources and also conserving them for the future is called sustainable development कहते हैं कि balancing the need to use resources resources का यूज़ करते टाइम अब हमें ज़रूरत है बैलेंस करने की, उसको संतुलित करने की हमारे यूज़ को, हम उसका यूज़ कम से कम करें और बेवजह ना करें और ऑल्सो कंजर्विंग देम और उनका संरक्षण करना फॉर फ्यूचर के लिए फ्यूचर के लिए संरक्षण करना, उसी को हम क्या हम क्या कहते हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट कहते हैं। प्रिंसिपल्स ऑफ़ सस्टेनेबल डेवलपमेंट देखिए। Respect and care for all forms of life हमें रिस्पेक्ट करनी चाहिए और देखभाल करनी चाहिए जीवन के सभी रूपों की, चाहे वो किसी भी रूप में जीवन क्यों ना हो, सभी की हमें रिस्पेक्ट करनी चाहिए और केयर करनी चाहिए। Improving the quality of human life हमें ह्यूमन लाइफ की क्वालिटी जो है, गुणवत्ता जो है उसको बढ़ावा, बढ़ाना है इम्प्रूव करना है। Conserve the earth vitality and diversity हमें जो अर्थ की विटिलिटी है, यानी कि जीवन शक्ति है और डाइवर्सिटी विविधता जो है, उसको कंजर्व करके रखना होगा। Minimizing the depletion of natural resources हमें जो रिक्तीकरण है नेचुरल रिसोर्सेज का मतलब नेचुरल रिसोर्सेज जो खत्म होते जा रहे हैं, उनको कम से कम करना होगा। Changing personal attitude and practices towards environment हमें अपने जो पर्सनल एटीट्यूड है, खुद की जो, खुद का जो दृष्टिकोण है और जितनी भी प्रक्रियाएँ हैं हमारी, वो अपने एनवायरनमेंट के प्रति चेंज करनी होगी। मतलब अपने एनवायरनमेंट को देख के ही वो करनी होगी कि उसको कोई नुकसान ना पहुँचे। एनवायरनमेंट को कोई नुकसान ना पहुँचे। Enabling communities to care for their own environment और सभी का, जितने भी समुदाय हैं, जितने भी कम्युनिटी हैं, उन सभी को योग्य बनाना होगा खुद के एनवायरनमेंट की देखभाल करने के लिए। मतलब आप अपने आसपास के देख, अपने आसपास का जितना पर्यावरण है, उसकी देखभाल अच्छे से करें। The future of earth and its people depends upon our ability to maintain and preserve the life support system जो हमारे फ्यूचर है अर्थ का और हम अर्थ पे रहने वाले लोगों का, वो फ्यूचर किस पे डिपेंड करता है? Our ability to हमारी योग्यता पे, किस चीज़ की योग्यता पे? मेंटेन करने की योग्यता और प्रिजर्व करने की योग्यता, यानी चीज़ों को बचाने की रिसोर्सेज को बचाने की और उनको मेंटेन करने की जो योग्यता है, उसके ऊपर डिपेंड करता है हमारी अर्थ का और हमारे लोगों का future.
द लाइफ सपोर्ट सिस्टम और preserve the life support system हमारे लाइफ सपोर्ट सिस्टम को बचाने का। वी शुड इंश्योर दैट हमें इंश्योर होना होगा इन सभी के लिए। All uses of renewable resources are sustainable कि सभी का सभी जो रिन्यूएबल रिसोर्सेज हैं, उनका जो यूज़ हो रहा है वो लगा सस्टेनेबल हो रहा है, लगातार सतत प्रक्रिया के दौरान हो रहा है। The diversity of life on the earth is conserved जो लाइफ ऑन द अर्थ पृथ्वी के ऊपर जो लाइफ है डाइवर विविधता जो पाई गई है इनके ऊपर, वो उसको बचाया जा रहा है कंजर्व किया जा रहा है। The damage to natural resource the damage to natural environment system is minimized जो नेचुरल एनवायरनमेंट को जितना भी चोट पहुँच रही है, जितनी भी डैमेज मतलब जितना भी नुकसान हो रहा है, उस सिस्टम को खत्म, मन कम से कम करना होगा मिनिमाइज करना होगा। देन ओनली तभी हम क्या कर सकते हैं we will be able to take care of future generation तभी हम हमारे फ्यूचर जनरेशन का, की जो है देखभाल करने योग्य उन्हें बना सकते हैं। सो, बच्चों आज हमने कंप्लीट चैप्टर रीड कर लिया है। आप भी अच्छे से रीड कीजिएगा। Thank you have a nice day.